प्राइमरी मार्केट पर हल चल बहुत प्राइमरी मार्केट पर हल चल बहुत प्राइमरी मार्केट पर हल चल बहुत पर हल चल बहुत पर चल बहुत पर आपको दिखाई देगा फिर बता दू इस समय निके स्ट्रेट टाइम्स और यह जो ओपनिंग होई है दोनों इंडिक्स की यह पॉजिटिव नोट पे होई है निके फिलहाल सवा एक परसेंट के आसपास की तेजी जो है वो दिखा रहा है शंगाई कॉंपोजिट में भी हल्की तेजी के साथ यहां पर शिरुवाती टिक्स देखने को मिले हैंग सैंग फ्लाट है कॉस्पी में थोड़ा सा निकेटिव रियाक्शन है लेकिन ताइवान की ओपनिंग भी पॉजिटिव फुटिंग पे होई है कोई बहुत बड़ी तेजी किसी भी मार्केट्स पे नहीं लेकिन फिर भी सरेंडर नहीं कर रही है मार्केट्स यह हैं इंपॉर्टन और यूस मार्केट्स देख लीजे आप डाव जोन्स एक चुधाई फीज़ी के आसपास की बढ़त थी नास्डाक में तेजी बनती हुई नजराई और सन्पी 500 भी तीम पॉइंट्स के आसपास के भढ़त के साथ क्लोज होता हुआ नजराया आज इंपॉर्टन ये भी के FOMC की बैठक शुरूरी उससे क्या आउटकम निकल सकता है इसी का और जायजा लेने ते मेरे स्क्रयोगी संदीप इससे मेरे साथ निजरूम से मौजूद है संदीप बताएं इंटरनाशनल क्यूज क्या कोशन दे सकते हैं इंडन मार्केट्स को आज डेफिनेटली अगर आप एज़े निफ्टी को छोड़ दो जो की मामूली गिरावट दिखा रहा है आज जब शुरूआत हुई है तो डॉलर अगर आप देखें यन के मुकाबले साथ हफते की उचाई पर है उसका जो इंपक्ट आप देखें एशिन मार्केट में और खासवर पे निके में पॉस्टी साइट पर देखने को मल रहा है आप जो इंपॉर्टेंट ट्रिगर जैसे आपने कहा फेट की बैटेकार उससे पहले अमेरिकन मारकेट फिर से एक रिकॉर्ड उचाई पर बंदो एकल फिर से एक चुताई पसंद के आजपासी गेंस से और फइनाशल शेर्स लीड करते हो दिख रहे थे देखें ब्याज़रों से कोई चेड़ चाड होगी ऐसा बजार एक्सपेक करके नहीं चल रहा है लेकिन जो बांड बिक्वाली होनी है जो बांड अन्वांडिंग होनी है उनकी तरफ से उसके उपर जो फैसला है जो घोशना है उसकी वो और समय सीमा पर जो सफाई है वो ब पॉलिसी स्टैंस है जिसमें जो बांड बिक्वाली होनी है उसको लेकर जो सफाई का इंतजार है वो बजार काफी कीनली वाच कर रहा है तो वो जो फैसला जब कल शाम को आएगा उसका इंपैक्ट ग्लोबली मार्केट्स पे देखने को मुलेगा लेकिन आपको बता दे य रहे हैं और यह कारण है कि आप जैसे पूछ रहे हैं कि क्या एक मुमेंटम मिलेगा इंडिन मार्केट्स को डेफिनिटली देखने को मिल सकता है चले लेकिन आलरेडी तेजी बन चुकि है यह भी कही ना कहीं नोट कीजे आप क्योंकि बहुत स्ट्रॉंग में है अपने पास-पास के खरेदारी यहां पर निकल के आई है साथी साथ आज अगर आप ट्रेड बनाते हैं तो देखे कंसेंसस है जो हमने जायतर ब्रोकर से पूछने की कोशिश किया हो निफ्टी का लक्ष है 10,230, 10,240 लेकर चल रहे हैं 10,110 का एक स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस अप बहुत मजबूत है यही कुछ ऐसी पॉकेट से जहां पर तेजी भड़ सकती है मेटल स्टॉक्स और कॉमरिटे रिलेटेड स्टॉक्स पर भी इस समय तेजी देखने को मिल रहे है और प्राइमरी मार्केट जैसे में बार-बार कह रहा हूं आईसे इसे लॉंबार्ड के सब आपका सब मार्केट पर अप्रोच आज के दिन की रणीती बताएं तो यही कर रहा है कि अब क्यूंकि जो स्टर है और अब जो फ्रेश बेस है वो लगबग 10,000 का मान के चलेगी जब तर दस ब्रेक नहीं करता है तो अगर मिलता है तो एक बार बाई करने के सला रहे हैं यह स्पॉर्ट के लेवल में को लिके चल रहा हूं और 10,100 का हम स्टॉप लोस लेके चलेंगे और मेरा मानना यह है कि 10 सब्सक्राइब निफ्टी एक बार 10,400 या 10,450 को टेच करने कोशिश करेगा अच्छा आप बहुत बड़ी कोई विक्वाली एक्सपेक्ट नहीं कर रहे हैं आप और रहे हैं 10,100 का स्टॉप लोस लगाई है 10,190 तक के टागेट्स और मिड टर्म में तो आप और भी बहतर ट जैसे आप बात कर रहे हैं ते कि ऑटो सेक्टर है, बैंकिंग है, फाइनेशन है, यह सब बीड बेड लिए सेक्टर वाइज आप सब आउट पर्सम ही कर रहे हैं अब उसमें जो दो स्टॉक्स मेरे को नजर आए हैं चार्ट पर जो बहतरी चल सकते हैं वो उसमें एक MS, SL है और अगर किसी का भी 15 दिन का है, तो 725 के भी टार्गेट आपको देखने को मिलते हैं और दूसरा स्टॉक चार्ट पर अच्छा लग रहा है बहतरी जो कि मैं आपके शोस पर में लगबार दो तीन मेने पहले से बोलता चला रहा हूँ वो बाता है, 729 के आज पास में बंद अगर किसी का भी एक से दो महीने का है, तो यह लगबार हजार के लेवल को भी टॉच करना कोई बड़ी बात नहीं रहेगी इसके लिए 486.8 का एक स्टॉप लॉस लगाना होगा, IDBI Capital की राया है, खरेदारी की, सिंजीन, कल लेटर हाफ में कुछ फार्मा स्टॉक्स पे खरेदारी भड़ गई, जिसमें सिंजीन और बायकॉन दोनों ही तेज हुए, 486.6 का एक स्टॉप लॉस लगाई है, आज का टागेट है 510 का स्टॉक पे भी तेजी एकस्पेक्टेड है, IDBI Capital की राया है, जीनस पार, स्मॉल कैप स्टॉक, कल काफी स्टॉप लॉस लेटरन्स डिलिवर कर रहा था, 5% के आसपास की तेजी थी, आज स्टॉप लॉस है 49 का 56, ये चॉइस ब्रोकिंग के रडार पर हच्छी तेजी बन सकते हैं और एक और स्टॉक है नोसिल, जिसमें आज का टागेट है 160, स्टॉप लॉस 146, चॉइस ब्रोकिंग की खरेदारी की सला, तो ये कुछ इसे ट्रेड्स हैं जहां पर आप पॉजिटिव स्टॉट पे अप्रोच कर सकते हैं, एशिन मार्केट पे एजजिस निफ्ट प्रणकारी दे रहे हैं हमारे समवादाता अलोग प्रियदर्शिव जा रहा था कि एकनॉमी ब्लूम कर रही है, हर तरफ काफी अच्छा माहल है, एक एक इस्तिती काफी खराब हो रही है, और देखें तो सबसे पहले जो कंसर्न है, वो है GDP ग्रोथ का, इसके अलावा अगर देखें तो जो current account deficit है, वहाँ पर भी काफी गया पा गया है, और खा साथी साथ, जो revenue का इशू है, करीब जो सरकार ने कहा था है कि GST से करीब 96,000 क्रोड का revenue आया है, लेकिन देखा यह जा रहा है कि उसमें जो input tax credit है, उसको return देने में ही सरकार के पास काफी पैसे निकल जाएंगे, करीब 56,000-57,000 क्रोड पर निकल जाएंगे और सरकार के पास सीजन होता है, अमवन देखा जाता है कि crude जो है हमेशा high पे रहता है, तो ये भी एक अपने आप में alarming situation है, और बेट्रोल लीजल की सहती को देखते हो, आप देखी रहे हैं कि बेपक्षी दलों की तरप से और कुरे हर जगा से pressure सरकार पर लगातार बनता जा रहा है, तो इन बेटक में खासतोर से जो economic advisor है, चीफ economic advisor अरविन सुमन्ने में एक presentation पेश करेंगे और इस बेटक में वित्मंति अरविन जेटली अपने तमाम जितने भी बड़े top officials हैं, जितने secretaries है economic department के, वो वहाँ पर बेटक में मौजूद रहेंगे, तो ये बेटक प्रधान मंतरी जो ले रहे हैं, ये इस माएने से काफी अहम है, क्योंकि situation जो है, वो economic की, वो अब कह सकते हैं कि धीरे धीरे बिगड़ रही है, या फिर जो एक उमीद की जा रही थी growth की, वो growth निकल कर सामने नहीं आ पा रही है, जो कि मोदी सरकार चाहती थी. प्राइमरी मार्केट से ही है, आई से लॉंबार्ड आज IPO का आखरे दिन है और बहुत strong subscription figures है, अभी तक 98% के आसपास के subscription figures निकल आए हैं, IPO का price band बता दू, 651 से 661 रुपे प्रतिश शेयर तै किया गया है, IPO का और जो इस जरीए लगबग 8.62 करोड शेयर बेच रही है कमपनी, प्राइवेट जनरल इंशूरिंस कारोबार पे सबसे बड़ी कमपनी है, OFS के जरीए, ICICI Bank जो है, वो 3.17 करोड शेयर बेच रहा है, और FVL 5.44 करोड शेयर बेच रहा है, कुल मिलाकर 5600 से 5700 करोड के आसपास की रकम है जो कमपनी जुटाने जा रही है, और यह successful IPO होगा, क्योंकि आप 98% सबस्राइब होगा, अब तो यह देखना है कि over subscription figures यहाँ पर कितने निकल के आते हैं, दूसरा secondary market पे जहां हल चल है, उसमें stock है NALCO, इन्होंने करार किया है, देखी और यह जो करार है, यह हिंद कॉपर mineral exploration के साथ किया गया है, मुद्धा यह है कि जो विदेश में minerals हैं, उसकी खरीद की जाए और उनको इंडिया में बेचा जाए, उसके लिए यह JV हुआ है, नालको पे नज़र रखनी होगी, कर लेटर हाफ में metal stocks बहुत active हो गए थे, जिसमें नालको सवाथ 2% के आसपास का return देता हुआ नज़राया, Tata Motors बहुत important होगा, 2000 करोड के एक block deal होने जारी है और यह कुल equity का लगभग 1.7% हिस्सेदारी है, यह बता दे आपको Tata Suns एक chunk खरीद रहा है Tata Motors में और उसके जरिए, यह block deal के जरिए आज हो सकता है कि एक एहम deal हो जाए, 421.56 प्रतीश शेर, maximum इस भाव पे यह share खरीद यानि कि जो पिछली closing थी, उससे लगभग 4% upside, तो देखना होगा Tata Motors कैसे react करता है और पिछले कुछ दिनों में आपका याद होगा, अच्छे gains दिलाज चुका है Tata Motors, तो यह block deal होने जारी है, इसके लावा भारत gears, important ख़बर है, प्रमोर्टर को 3.25 लाग शेर जारी करने क मंजूरी दी गई है बोर्ट की तरफ से, और यह preferential shares के, preferential basis के अधार पर यह share जारी होंगे, तो भारत gears, यह react कर सकता है, कल भी 3% के आसपास की तेजी थी, India Bulls Real Estate, अभी SFNO का हिस्सा नहीं रहेगा, एक बड़ी खबर है जो stock watch dominate करेगी, एक December से जो contracts आने वारे थे, वो नही महिंद्रा Life और IFC के बीच करार हुआ है, इंडस्ट्रियल इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप्मेंट के लिए करार किया गया है, IFC आपको बदा दे, International Finance Corporation है, और IFC की और से कुछ रकम infuse किया जाएगी, कुल मिलाकर 5 करोर US डॉलर की रकम जो है, वो इस करार के तहत infuse की जाए और जुलाई से ये पार्स्टेशन जो थे वो बंद थे, अब इन पर काम दोबारा शुरू किया गया, तो ये कुछ ऐसे स्टॉक्स हैं जो आज आपको रेडार पर रखने हैं